Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, मैं आपका डेयरी फार्मर दोस्त मधुसूदन हाजिर है फिर से नई और सही जानकारी के साथ। और आप देख सकते हैं हमारे सारे पशु धूप में बंधे हुए हैं। तो आज का जो टॉपिक है, पशु को फीड भिगो कर दें या पका कर, आज का यही टॉपिक रहने वाला है कि पशु को जो फीड है वो किस प्रकार दें और कितना उन्हें फीड देना चाहिए ताकि वो एक प्रॉपर मिल्किंग कर पाए, सही मिल्किंग कर पाए और किस प्रकार से आप पशु की फीडिंग कर सकें। तो जैसा कि आपने हमारे पशु का फीड भी देखा होगा और हम जब फीडिंग करते हैं तो उसका वीडियो भी हमने बनाया था, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। पूरा प्रॉपर फीडिंग का वीडियो हमने बनाया था, किस प्रकार से फीड मिलाते हैं, किस प्रकार से मिक्स करते हैं। तो जैसा कि हम आ, साल के तीन सौ पैंसठ दिन फीड को भिगो कर देते हैं, सवेरे और शाम को दोनों टाइम हम फीड देते हैं। दो समय ही पशु को फीड देते हैं, पशु को खुली पर बांधते हैं और उसके जो अलावा जो टाइम बचता है उसमें पशु जो अपने चारा का पशु अपने फीड को पचाने का काम करता है। जैसा कि जैसा कि आप देख सकते हैं हमने फीड को भिगो दिया है लगभग आठ, साढ़े सात, आठ बजे सवेरे। तो आप फीड को देख सकते हैं, ये वाला जो फीड है हमने भिगो दिया है और ये है जो मिल्किंग में एनिमल हैं उनके लिए फीड है। तो जैसा कि ये जो फीड है इतना आप मेजरमेंट नहीं कर सकते वीडियो के माध्यम से, परंतु मैं आपको बता दूं ये छः किलो सूखा फीड है जिसको हमने लगभग 10 से 12 लीटर पानी में भिगोया है। तो ये लगभग हो गया है छः किलो फीड का 16 किलो फीड हो चुका है, पर हम छः किलो कैलकुलेट करते हैं। यह दो पशु को हम फीड देंगे, लगभग एक पशु को तीन किलो सूखा फीड गलाकर हम लोग देते हैं एक समय, और अगली समय फिर तीन किलो सूखा गलाकर फीड उनको देते हैं, यानी दोनों समय का छः किलो सूखा फीड उनको गलाकर देते हैं। और बात करते हैं, यह मिल्किंग में पशु उनके लिए फीड था कि इसमें है मक्का की खली, जो माइस केक जिसे कहते हैं, मक्का की खली, और इसमें है लगभग एक किलो मक्का की खली और बाकी का जो फीड है लगभग पाँच किलो, पाँच किलो फीड इसमें सोयाबीन की टुकड़ी, गेहूं की टुकड़ी और मक्का, मेथी, चना, ये चारों पांचों जो अनाज है इनका जो मेश बनाया हुआ है वो फीड है। मैं आपको इनका मेश दिखा देता हूँ।
ये वाला आप देख पा रहे हैं, ये इनका मेश है। इसी मेश को हम लोग गला कर देते हैं। पाँच किलो ये वाला मेश और एक किलो लगभग इसमें जो है मक्का की खली है। तो यानी छः किलो एक पशु को फीड देते हैं दोनों समय जो गलाते हैं हम लोग। और ये आप देख सकते हैं ये वाला कुछ अलग फीड है। ये वाला हम केवल फीमेल काफ को देते हैं या ड्राई ड्राई एनिमल जो है उनको ये वाला फीड देते हैं। इसमें है मेथी और उड़द का जो दलिया बनाकर हम लोगों ने मिक्स करके उनको देते हैं जो फीमेल काफ होते हैं। तो हम लोग ये वाला फीड जो है लगभग छः किलो फीड पशु एक पशु को देते हैं, जो लगभग दस लीटर एक टाइम की मिल्किंग करता है और तीन किलो एक टाइम का हम लोग फीड देते हैं। तो जो फीड है हम लोग भिगो कर देते हैं पूरे साल, क्योंकि फीड भिगोने से होता यह है कि जो फीड में जो बड़े कण रहते हैं और फीड जो रहता है अनाज वो प्रॉपर सही तरीके से गल जाता है, जिसे होता यह है कि पशु जब खाता है उसे तो पशु के पेट में दर्द नहीं होता है और पशु को आसानी से पच जाता है और ना ही पशु के गोबर के द्वारा वो फीड बाहर निकलता है और कहीं ना कहीं पशु को सारा पेट फीड उसको लगता है और पशु सही मिल्किंग करता है। तो आपने सुना होगा कि पशु को फीड पकाकर भी दे सकते हैं। तो पशु को फीड पकाकर भी दे सकते हैं। उसके लिए आपको पानी उबालना होगा। पानी उबालने के बाद में आपको उसमें फीड डालना होगा और फीड आप पकाकर दे सकते हैं। पकाकर फीड देने में पशु को और भी फायदे होते हैं, जिससे पशु का पाचन सही हो जाता है और फीड उनको पूरा लगता है। ज़्यादा कुछ अंतर नहीं आता है फीड को गलाकर और फीड को पकाकर देने में। यदि आप गेहूं का दलिया ज़्यादा यूज़ करते हैं तो फीड पकाकर देने में ज़्यादा फ़ायदा है, पर यदि आप गेहूं और मक्के का दलिया कम यूज़ करते हैं तो आपको फीड पकाने की आवश्यकता नहीं होती है। जैसा कि हम लोग जो फीड डालते हैं उसमें मक्का की जो खली होती हैं उसको जैसे ही पानी में हम लोग डालते हैं वो सारे गल जाती हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से गल जाती हैं, उसमें एक कण भी नहीं रहता है। इसलिए हमें फीड को पकाकर देने की आवश्यकता नहीं होती है। तो आप फीड को पकाकर भी दे सकते हैं पशु को। और यदि आपके पास पकाने की व्यवस्था नहीं है और यदि आप मक्का और गेहूं ज़्यादा यूज़ करते हैं तो फीड को पकाकर दे, अन्यथा आप कम यूज़ करते हैं तो फीड को गला कर दे सकते हैं। यदि आप मक्का को जो ग्राइंड करते हैं ग्राइंडर के अंदर, तो आप उसके बड़े कण ना रखें, जिससे होता यह है कि यदि मक्का के कण बड़े हैं तो वह गोबर के द्वारा आपके पशु के सारे मक्का निकल जाती हैं, जिससे कि पशु को फीड नहीं लगता है और वो सही प्रॉपर मिल्किंग नहीं कर पाता है। तो इसी प्रकार से हम कितने समय पशु को फीड देते हैं तो आपने वीडियो देखा ही होगा। जो हम लोग अभी जो आठ बजे हमने सुबह के फीड गलाया है, फीड को भिगोया है, यह हम पशु को देने वाले हैं लगभग ढाई बजे के आसपास, और ये फीड खा लेगा और उसके बाद हम पाँच बजे मिल्किंग कर लेंगे सारे पशु की। तो हम लोग लगभग शाम को आठ बजे सात बजे फीड को वापस गलाते हैं और उस फीड को सुबह मॉर्निंग में साढ़े चार बजे हम लोग पशुओं को देते हैं, जिससे कि फीड अच्छे से बिक जाता है। और हाँ, याद रखिए कि सर्दी का जो मौसम है उसमें यदि आप फीड भिगोते हैं, यदि आप सवेरे फीड भिगोते हैं, तो यदि आप मोटर का जो गर्म पानी है उससे फीड भिगोएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और गर्म पानी से यदि फीड भिगोते हैं तो काफ़ी अच्छा पकता है, काफ़ी अच्छा बनता है फीड। और कहीं ना कहीं जब सर्दी होती है तो सर्दी में जब फीड आप पशु को सवेरे देते हैं तो उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी कम डालें और गर्म पानी डालकर पशु को दे सकते हैं, जिससे कि फीड ठंडा न रहे और पशु खाने में आसानी हो और पशु को तकलीफ ना हो। ज़्यादा भी गर्म ना करें पानी, जिससे पशु को काफ़ी समस्या हो सकती है। हल्का सा गुनगुना पानी आप फीड में डालकर फीड को हिलाकर और फीड डाल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं फीड को गर्म पानी में पकाने में, गर्म पानी में भिगोने में भी अच्छा रहता है। और यदि आपके घर पर कुआँ है, ट्यूबवेल है, तो उसका भी गर्म पानी आप यूज़ कर सकते हैं। सर्दी के मौसम में गर्म आता है। यदि आप गर्मी के मौसम में फीड को भिगो कर देते हैं तो फीड को गर्मी के मौसम में कम समय तक भिगोना चाहिए, जिससे कि फीड खराब ना हो। यदि आप ज़्यादा देर तक गर्मी के मौसम में फीड को भिगोते हैं, ज़्यादा गर्मी में, तो फीड खराब हो जाता है, कई बार पशु को नुकसान करता है। इसलिए गर्मी में कम समय के लिए फीड भिगोए, थोड़ा सा लेट फीड भिगोए और पशुओं को दे। तो यह था हमारा टॉपिक, पशु को फीड केसे दे, कितने समय हम लोग फीड देते हैं और कितना पशु को फीड देते हैं। उम्मीद है आपको सवाल का जवाब मिल चुका होगा कि हम लोग पशु को कितना फीड और कितने टाइम दिन में देते हैं। तो यही हमारा समय है कि पशु को सवेरे दोपहर ढाई बजे हम लोग फीड डालते हैं और सवेरे साढ़े चार बजे हम लोग फीड डालते हैं। दो समय हम feeding करते हैं, बाकी समय पशु अपना फीड पचाता है और जो फीड को जो काटने का काम रहता है पशु का मुंह से, तो वो करता रहता है और कहीं ना कहीं पशु आराम फील करता है और पशु रिलीफ फील करता है और सही प्रॉपर मिल्किंग करता है।
तो ये था हमारे आज का वीडियो। अगले वीडियो में हम आपको लोन से संबंधित जानकारी बताने वाले हैं, जिसकी हम कुछ स्टडी कर रहे हैं। उसी के बाद हम लोग बता पाएंगे कि जो प्रॉपर सही जानकारी है लोन की, आप किस प्रकार से लोन आवेदन कर सकते हैं और कौन सा लोन आप ले सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हैं मिलते हैं अगले वीडियो में नई और सही जानकारी के साथ। धन्यवाद।